जन्दिन लोजना बनाके मुझे तो लग रहा हिंदुस्तान में सबके अकाउंट बना दिये थे मोदी जी ने उसके बावजूद चार लाख पच्पन हजार कारीगरों में से मात्र एक लाख पिचानवे हजार कारीगरों को कि आपने अकांट से बैमेंट की बाकी लगों कारीगरों को आपने का कि में जांद के लिए तया है कि इसी को दिया या नहीं दिया कोई कारिगर था या नहीं था इसमें तो करोड़ों की एहरापीरी कारोप है एल जी साहर ने इसमें भी नहीं का कि मैं अरजाच के लिए तैयार हूं हमारा यह मानना है अपने उंपर गंभी ब्रस्टाचार के आरोपों से बचने के लिए एल जी साहर रोज नए नए नात कर रहे हैं आप सब को इस बात की जानकाई होगी कि दिली के माननी उप्राजेपाल वेने सक्सेना जी लगवल रोज सुबर उठकर अपनी ही दिली सर्टार के खिलाफ कोई खबर मीडिया के अंदर अखबारों के अंदर दे रहे हैं और हम लोग इतना हैरान है कि लगवल तो एक कॉस्ट्रियूशनल अब्लिगेशन होता है यह किस तरीके के आदमी है जो दिली के उप्राजेपाल बने है कि रोज कोई पुराना मामला उठा कर यह दिली की चुनी हुई सरकार के उपर हमला करते हैं हमने पिछले दो हफ्तों में देखा विने सक्सेना जी जब खादी उद्द्योक के चेर्मन थे उनके उपर तीन बड़े गभीर आरोप लगे पहला नोटबंदी के सबर उन्होंने अपने पुराने नोटों को नए नोटों में बढ़लवाया और इसके बारे में और कहीं नहीं उनके खादी ग्राम उद्द्योक के हेड कैशियर का लिखित बयान है कि विने सक्सेना जी के दबाव ने विने सक्सेना के पुराने नोटों को बज़ला गया हमने कहा आप जाज कराइए वो जाज कराने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है कि दूसरा अरोप लगा विने सक्सेना जी ने अपनी ही बेटी को खादी ग्राम उद्द्योक के चेर्मन रहते बॉंबे में खादी लाउंच बनाने का काम अपनी बेटी को दे दिया हमने का कोई प्रोसीजर तो फॉलो हुआ होगा वह एक सरकारी तंत्र है उसका एक प्रोसीजर के बिना आप किसी को कोई काम नहीं दे सकते और अपनी बेटी को तो प्रोसीजर फॉलो करके भी नहीं दे सकते आप जाज करवाईए एल जी साब जाज करने के लिए बिल्कुल तयार नहीं है वो उनने एक बार में का कि मेरी जाज करवा लीजिए मुझे कोई दिकत नहीं वे जाज से भाग रहे है बो तीन दिन पहले मानिये सांसर संजेर सिंग जी ने बहुत गंभीर आरोप लगाया पतना हाई कोट का एक और दिखाया जिसके अंदर पतना हाई कोट ने खादी गाम उद्योग को यह ओडर दिया कि आप जितने भी कारिगर हैं खादी के उनको बैंक एकाउंट में सीधा पैसा देने की कवायत प्रधानमत्री मोदी जी किया वो खुद कहते हैं अगर पैसा केश में दिया जाता है मतलब उसके हंदर लूट होती है